नमस्कार, Mahake Hindi चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं सोहन लाल शर्मा। आज के इस वीडियो में पेश है वितान भाग दो के दूसरे पार्ट जूझ पर आधारित one-liners का संकलन। इन्हीं इंपॉर्टेंट one-liners पर अधिकांश MCQ बनेंगे। तो लीजिए पेश है बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से ये महत्वपूर्ण one-liners. पहला तथ्य, जूझ पाठ मराठी के प्रख्यात कथाकार डॉक्टर आनंद यादव के आत्मकथात्मक उपन्यास का एक अंश है। लेखक का मन पढ़ने और पाठशाला जाने के लिए तड़पता था। लेखक विठोबा अन्ना की तरह पढ़कर कारोबारी बनना चाहता था। लेखक के कथन खेती गड्ढे में धकेल रही है से आशय यह है कि खेती अवनति की ओर ले जा रही है, यानी पतन की ओर, जिसमें सीमित संभावनाएं हैं। लेखक अपने पिता को दादा बुलाता था। लेखक जानवर यानी ढोर चराने के अलावा खेत पर पानी लगाने का कार्य करता था। गांव में दिवाली के बाद महीना भर ईख पेरने का कोल्हू चलता था। लेखक के पिताजी की सोच ये थी कि गुड़ ज़्यादा निकलने की अपेक्षा भाव ज़्यादा मिलना चाहिए, इसलिए सारे गांव भर में उनका कोल्हू सबसे पहले शुरू होता था। गांव के लोग सोचते थे कि यदि ईख को और कुछ दिन खेत में खड़ी रहने दिया जाए तो गुड़ जरा ज़्यादा निकलता है। लेखक का गुड़ गुणवत्ता में यानी क्वालिटी में तीन नंबर का अर्थात निम्न गुणवत्ता का था। लेखक ने पढ़ने की इच्छा मां से कही जब वह कंडे थाप रही थी। मां ने उसके पिता के गुस्से की तुलना बरहेले सुअर के गुर्राने से की। मां के मन में जंगली सुअर गहराई से बैठा हुआ था। मड़ा का मराठी में अर्थ है खेती या खेत। दादा गांव के प्रतिष्ठित व्यक्ति दत्ताजी राव देसाई की बात मानते थे। मां ने दादा की ये शिकायत दत्ताजी राव से की कि वह रखमाबाई के पास दिन भर रहता है और बेटे की पढ़ाई छुड़वाकर उसे खेत में काम करवाता है। जनवरी के महीने में लेखक और उसकी मां दादा की शिकायत लेकर दत्ताजी राव के पास गए थे। लेखक के पिता की उपेक्षा के कारण लेखक की पांचवीं कक्षा में पढ़ाई छूट गई थी। लेखक ने दत्ताजी राव से अपने आने की बात को गुप्त रखने को कहा क्योंकि उन्हें दादा के गुस्से का भय था। लेखक दो महीने में पांचवीं कक्षा पास करने का विचार कर रहा था।
मां ने दादा के घर लौटने पर यह कहा कि देसाई सरकार के साग भाजी देने गई, तब उन्होंने बुलावा भेजा। जीमने का अर्थ है भोजन करना। दत्ताजी राव ने लेखक के पिता को रत्नापा नाम से पुकारा। पाठशाला सुबह 11 बजे से शाम 5 बजे तक लगती थी। कक्षा में दो लड़के ही लेखक की पहचान के थे, बाकी नई कक्षा में जा चुके थे। कक्षा में सबसे शरारती चौहान का लड़का था। लेखक ने स्कूल के पहले दिन लाल माटी के रंग में मटमेली हुई धोती और गमछा पहना था। लेखक के सिर से चौहान के लड़के ने गमछा छीनकर मास्टर जी की टेबल पर रख दिया। पहले दिन कक्षा में पहले आए मास्टर रणनवरे ने वामन पंडित की कविता पढ़ाई। लेखक की नई वेशभूषा थी टोपी और दो नाड़ों वाली मेल खाऊ रंग की चड्डी। लेखक के कक्षाध्यापक का नाम मंत्री था और वे गणित विषय पढ़ाते थे। मास्टर लेखक को आनंदा नाम से बुलाने लगे। मास्टरों के अपनेपन के व्यवहार और वसंत पाटिल नामक सहपाठी से दोस्ती के कारण लेखक का मन पाठशाला में लगने लगा। लेखक को कविता लिखने में रुचि मराठी विषय के मास्टर न वा सौंदलगेकर के प्रोत्साहन से मिली। कविताएं रचते हुए लेखक ने दो शक्तियों को पाने की बात की। एक, अकेलेपन से ऊब नहीं, खुद में मस्त काव्य रचना करना, और दो, कविताओं को अपनी चाल और लय में अभिनय सहित गा सकना। कविता गाते हुए लेखक थुई थुई करके नाचा करते थे। मास्टर ने लेखक का हौसला बढ़ाने के लिए छठी सातवीं कक्षा के छात्रों और पाठशाला के समारोह में कविता गवाई। अनंत काणेकर की कविता चांद रात पसरीते पांडरी गाया धरणीवरी को लेखक मास्टर से भिन्न धुन में गाया करता था। ये कहानी समाज के ग्रामीण निम्न मध्यम वर्ग, किसान मजदूर वर्ग के संघर्ष को बताती है। लेखक की मां उसे सातवीं तक पढ़ाना चाहती थी। लेखक को फिर से नाम लिखवाने की ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि उसका नाम पांचवी के रजिस्टर में लिखा रह गया था। लेखक ने चांद रात पसरीते पांडरी गाया धरणीवरी गीत की चाल केशव करणी जाति छंद में बनाई। मास्टर जी ने मालती की बेल पर कविता लिखी। लेखक लकड़ी के टुकड़े से भैंस की पीठ पर रेखा खींच कविता लिखते थे। गणित विषय के मास्टर मंत्री से सभी बच्चे डरते थे। लेखक की मराठी भाषा और कविता लेखन को मास्टर न वा सौंदलगेकर ने सुधारा।
मास्टर जी स्वयं कविता करते थे और दूसरे कवियों के चरित्र और उनके संस्मरण बताया करते थे, जिस कारण ये कवि लोग लेखक को आदमी ही लगने लगे। ऐसे ही उपयोगी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक व शेयर करना न भूलें। बने रहिए चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।